Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आज मैं आप सभी को verbena plant की केयर कैसे करनी है उसमें आप देख सकते हैं इसकी कितनी सारी कलर वैरायटीज़ पॉपुलर है। इसमें purple, red, white, pink, pink के काफ़ी सारे शेड्स में अवेलेबल रहता है ये। मैं जो नर्सरी से लेकर आई हूँ वो रेड, थोड़ा रेडिश है, टमाटरी रेडिश कलर जो होता है वो है ये verbena का। इनको काफ़ी ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है, तो आप जब भी इसे लगाएं बड़े कंटेनर, मतलब उस वाइडर होना चाहिए कंटेनर, बड़ा मीन्स वाइडर होना चाहिए उसका बेस, ताकि ये फैल सके, काफ़ी अच्छा फैलते, क्योंकि ये फैलते काफ़ी ज़्यादा हैं। आप छोटा सा भी प्लांट लगाते हैं तो पूरे गमले को कवर कर लेते हैं। तो मैंने इसे इस तरीके के पॉट में लगाया है, प्लास्टिक कंटेनर है, इसमें मैंने प्रॉपर पाँच होल किए हुए ताकि वाटर प्रॉपर ड्रेनाउज हो, हो सके, क्योंकि इनको ज़्यादा नमी पसंद नहीं है। हमें इनकी मिट्टी को मॉइस्ट रखना होता है, पर वो सौगी नहीं होनी चाहिए, गीली नहीं होनी चाहिए। आप जब भी इसकी मिट्टी प्रिपेयर्ड करें तो उसमें एक हिस्सा कंपोस्ट का, एक हिस्सा सैंड का और गार्डन सॉइल ज़रूर मिक्स करें उसमें। प्लस आप एक टेबल स्पून इसमें फंजीसाइड पाउडर का मिला दें ताकि कोई भी फंगल इन्फेक्शन या कुछ भी प्रॉब्लम ना हो मिट्टी में। तो ये काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करते हैं। जब भी आप नर्सरी से लेकर आए तो सॉइल का मिक्सचर इसी तरह से प्रिपेयर्ड करें, तो जब भी आप इन्हें लगाएंगे तो ये शौक में नहीं जाएंगे, क्योंकि ये विंटर flowering plants लगाते हैं तो काफ़ी शौक में चले जाते हैं, इनका एनवायरनमेंट चेंज होता है। तो verbena का एक निकनेम है, इसे टीयर टीयर्स ऑफ आइसिस भी कहते हैं। आइसिस जो है वो इजिप्ट की एक ग्रेट गॉडेस का नाम है, तो उनके आंसू जो होते हैं उनका नेम पर verbena का नेम पड़ा हुआ है, टीयर्स ऑफ आइसिस। ये नेटिव अमेरिका या एशिया के नेटिव्स हैं। ये वर्ल्ड वाइड काफ़ी पॉपुलर प्लांट है verbena, क्योंकि इनमें जो फ्लावरिंग होती है वो गुच्छों में होती है, काफ़ी गुच्छे में फ्लावरिंग होती है। तो जब ये अभी और बड़ा हो जाएगा, अभी इसको सिर्फ वन मंथ से कम टाइम हुआ है, तो ये इतना फैल चुका है इस प्लांटर में। अभी थोड़ा और टाइम लगेगा तो ये पूरा इसको कवर कर लेगा। तो ये काफ़ी दिखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। और मेन बात है, अगर आप इन्हें ग्राउंड में लगाएंगे तो आपके ग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा स्पेस ये कवर कर लेगा, क्योंकि इनकी रूट्स जो होती है वो ज़्यादा डीपर चली जाएंगी। ग्राउंड में जब भी आप लगाते हैं तो इनको कम अटेंशन की ज़रूरत होती है, ये अपना पर्पस खुद का जो भी प्रॉब्लम्स है खुद ही सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि डी रूट्स जो होती है ग्राउंड में काफ़ी नीचे तक चली जाती हैं और प्लांटर्स में इनके लिए ज़्यादा स्पेस नहीं मिल पाता है, तो थोड़ा सा इनका डेली केयर करनी पड़ती है हमें इनकी। अगर आप इनकी डेली केयर नहीं करेंगे तो इनके जो कलर्स है वो फैड होने लग जाएंगे, प्लस इनका जो ब्लूम्स है फ्लावर्स के जो खिलते हैं वो भी कम हो जाएंगे, क्योंकि इनके जितने भी फ्लावर्स हैं जो खिल चुके होते हैं उनकी डेड हेडिंग हमें करनी पड़ती है रेगुलर बेसिस पर। अगर वो नहीं करेंगे तो नई ब्रांचेज नहीं निकलेंगी।
तो बस यही है, अगर आप इन्हें पॉट में लगा रहे हैं तो आपको मतलब हर दो दिन में इनके देखना ही पड़ता है, आप इन्हें अवॉइड नहीं कर सकते। ये जैसे मुरझा गए हैं फ्लावर्स तो इनको आप ऐसे इस तरह से हटा दीजिए जैसे मैं बता रही हूँ। जो दो तीन फ्लावर्स इसमें मुरझा गए थे, मैं उन्हें धीरे से इन्हें इस तरह से इनका इतना सा पोर्शन आप इनका हटा दीजिए। तो इससे क्या होता है, नई ब्रांचेज वहाँ से निकलती है, नए फ्लावरिंग होने लगती है। अगर नहीं हटाएंगे तो वो डेड हेड से हो जाते हैं वहाँ पे। तो आपको ये हमेशा रेगुलर बेसिस पे करना होता है। जैसे इस फ्लावर का बंच जब ये पूरा मुरझा जाएगा तो मैं इस पूरे को यहाँ से कट कर दूँगी। ये जो आप देख रहे हैं, ये इस टाइम मैं इसकी यहाँ से कट कर दूँगी। इससे क्या होगा, यहाँ से नई जो ब्रांचेज निकलेंगी और फिर उनमें फ्लावरिंग होगी। इसके फ्लावर्स जो डेड हो चुके हैं उन्हें हटा दीजिए, प्लस कोई लीव्स अगर ब्राउन हो गई है तो सूख गई है तो उन्हें भी आप हटा दीजिए। Verbena प्लांट जो है वो पेरिनियल और एनुअल दोनों ही तरीके से ग्रो होते हैं। हमारे यहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा हाई हो जाता है तो इसके आगे ये ग्रो नहीं कर पाते, पर जो कोल्ड एरियाज़ होते हैं वहाँ पर ये हमेशा फ्लावरिंग करते रहते हैं। Verbena बहुत ही pretty happy to go lucky plant है। हीट टॉलरेंट भी है थोड़ा बहुत। आ, इसको सिक्स आवर्स की सनलाइट प्रॉपर चाहिए होती है। एटलीस्ट आप इसे सिक्स आवर्स की सनलाइट ज़रूर दें। एंड जब भी इसे पानी दें, मिट्टी को चेक कर लें, ऊपर से ड्राई हो गई है तो ही आप इसे पानी दें, ज़्यादा पानी नहीं देना है हमें इन प्लांट्स को। प्लस जब भी आप इसे पानी दें तो इसके फॉइलेज पे, हमें इनको फॉइलेज को वेट नहीं करना है। आप जब भी इसे पानी दें सीधा मिट्टी में दें, या बेस्ट वे है आप इसे बॉटम से पानी दें, इसके नीचे एक ट्रे रख दें, उसमें पानी आप डाल दें तो नीचे से ये पानी लेता रहेगा। क्योंकि इनके फॉइलेज अगर आप वेट कर देंगे तो उनमें फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। मतलब Verbena का यूज़ काफ़ी अच्छा है, इसे हर्बल टॉनिक की तरह यूज़ किया जाता है और ये अरोमा थेरेपी में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है क्योंकि इनकी फ्रेगरेंस भी काफ़ी अच्छी होती है। तो एक तो हर्बल टॉनिक्स की तरह ये नहीं यूज़ किया जाता है और अरोमा थेरेपी में भी काफ़ी यूज़ होता है इसका। Verbena बटरफ्लाइज और बीज को काफ़ी अट्रैक्ट करता है, तो अगर आप अपने गार्डन में इन्हें लगाएंगे तो ये रेगुलर विजिटर्स रहते हैं जो verbena को पास आते हैं, verbena के पास आते रहते हैं। अगर आपको लगता है कि इसकी कोई ब्रांच ज़्यादा लैगी हो गई, थोड़ी लंबी हो गई, तो आप उसे कट कर दीजिए, क्योंकि कभी-कभी होता है कि थोड़ा लैगी हो जाता है, एक ही ब्रांच जो काफ़ी लंबी ग्रोथ करने लग जाती है, तो आप उसे हार्ड प्रून कर दें, उसका वन थर्ड पार्ट जो है छोड़ दें, बाकी आप इसे हार्ड प्रून कर दें तो इससे नई ब्रांचेस निकलेंगी। तो आप इसकी कटिंग करते रहे। और डेड हेडिंग तो मैंने बताया है, जैसे आप इसकी डेड हेडिंग करते रहें।
Verbena में आप ऑल पर्पस फर्टिलाइज़र ट्वेंटी ट्वेंटी जो आता है एन पी के, वो आप इसे देते रहें। प्लस आप इसकी पत्तियों को पीछे से चेक करते रहें, क्योंकि इसकी पत्तियों में पीछे क्या पाउडर माइट्स फंगल लग जाता है। इसके लिए मेन इशू इसका इससे होता है कि हम इसे पानी दें अगर इसके फॉइलेज पे तो होता है, फंगल इश्यूज़ हो जाते हैं। तो हम जब भी पानी दें, आप या तो रूटीन बना लें कि verbena में आप सुबह को पानी दें, ताकि दिन में जो सनलाइट होगी उससे इसकी लीव्स और पूरा फॉइलेज जो ड्राई आउट हो जाएगा रात होने से पहले पहले। शाम को इसे पानी ना दें, उससे बचे। पानी दें तो आप ध्यान दें कि सिर्फ मिट्टी में ही पानी दें, इसके फॉइलेज पे बिल्कुल भी पानी नहीं टच करना चाहिए, नहीं तो पाउडर माइट्स और एफिडेविट्स और कैटरपिलर्स, मिली बग्स, माइट्स, इसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स हो जाती है इनकी वजह से। आप इनकी पत्तियों को चेक करते रहे, अगर इनमें कुछ प्रॉब्लम है, फंगल इन्फेक्शन है या एफिड्स का इस पर अटैक हुआ है, तो आप इस पर सोपी वाटर या नीम ऑयल का स्प्रे करना स्टार्ट कर दें। उसके बाद थोड़ी देर उस नीम ऑयल को इस पर छोड़ दें, उसके बाद इसे पानी से अच्छे से नहलाएं। तो ये सभी काम आपको जो है मॉर्निंग में ही करने हैं, इवनिंग में आप ये सब नहीं करें, क्योंकि फिर फॉइलेज फिर से वेट रहेगा तो फिर प्रॉब्लम होगी इसे। अगर आप इसको प्रोपोगेट करना चाहते हैं तो बेस्ट वे है आप इसकी सीड्स परचेज़ करें, उन्हें ग्रो कर सकते हैं, या फिर इसकी इनकी स्टेम कटिंग भी लग जाती है तो आप इनकी स्टेम को भी अगर मैं जैसे बता रही थी, अगर कोई लैगी हो गई है इनकी स्टेम तो आप उन्हें कट करके उनके नीचे की लीव्स निकाल दें और उसी गमले में फिर से लगा दें, अगर वो लग जाए तो वेल एंड गुड। या फिर सीड्स तो है ही बेस्ट वे इनको प्रोपोगेट करने का। जब इनका सीज़न ख़त्म हो जाए तब आप इसमें जो फ्लावर्स है कुछ उनको उसी पर सूखने दें, उन्हें कलेक्ट करके रख लें, क्योंकि उन्हीं में इनके सीड्स होते हैं। तो आप जब भी नेक्स्ट सीज़न होगा इनका तब आप उन्हें ग्रो कर सकते हैं मिट्टी में, तो वो भी एक अच्छा तरीका है। स्टेम कटिंग के थ्रू जो मैं बता रही थी, आप उसके लीफ नोड को सॉइल में लगा दें और फिर इन्हें लिक्विड खाद देते रहें, तो मे बी कुछ तो लीफ स्टेम कटिंग से वो जो लग जाती हैं, कुछ नहीं भी लग पाती हैं। तो फ्रेंड्स यही थी verbena की केयर्स। अगर आपको कोई डाउट हो या कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। प्लस मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। Thank you so much.